तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को शेमारू उमंग पर आने वाले चाहेंगे तुम्हें इतना के कास्ट के पर डे सैलरी के बारे में बताने वाले हैं, जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानकर चौंक जाएँगे। तो अगर आप सब भी जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट ख्याति केसवानी, जो कि इस फ़िल्म में अमृता का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपये लेती हैं। नंबर टू अभय भार्गवा, जो कि इस फ़िल्म में अमृत का किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर थ्री ऐश्वर्या अहेर, जो कि इस फ़िल्म में निधि का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपये लेती हैं। नंबर चार वेरोनिका तलरेजा, जो कि इस फ़िल्म में विद्या का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपये लेती हैं। नंबर पाँच सौम्या सारस्वत, जो कि इस सीरियल में गीत का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपये लेती हैं। नंबर छः मसीउद्दीन कुरैशी, जो कि इस फ़िल्म में शर्मा जी का किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर सात भरत अहलावत, जो कि इस फ़िल्म में सिद्धार्थ का किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर आठ स्वाति शर्मा, जो कि इस फ़िल्म में आशी का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का चालीस हजार रुपये लेती हैं। नंबर नौ प्रशांत सिंह राजपूत, जो कि इस फ़िल्म में विकास का किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर दस अर्पणा अग्रवाल, जो कि इस सीरियल में बुआ जी का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपये लेती हैं। तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है, अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।